मनोस्तिवारी केंद्रिये ग्रे मंत्री अमें चाने कुछ तेर पहले असाम में बोला है कि नेगिटिव पॉलिटिक्स कर रही है विपक्ष और देश की जनता कॉंग्रेस की इच्छा के भरोसे नहीं बैठी है देखियामिस देवगन जी आजे भाई निश्यत रूप से हमारे भी मित्र रहे हैं और मित्र हैं भी आज भी हैं लेकिन सबसे जो बड़ी बात आज हो रही है अगर एक नई संसद इस देश को मिल रही है तो कुछ लोगों को दर्द क्यों हो रहा है क्योंकि समय के साथ अपने गौरों पे खड़ा होना चाहिए पहली बात दूसरी बात बहुत सही आपने कही जो मैं कहना चाहता हूँ कि पिछले जब से मैं सांसद बना हूँ अजे भाई भी पहले सांसद रहे हैं जब से मैं सांसद बना हूँ अक्सर देखता हूँ यहां तक कि राष्टपती जी का स संजुक्त अधिवेशन होता है उसको भी कॉंग्रेस और कई लोग उसका विरोध करते हैं खासतर से कॉंग्रेस जो लोग आज राश्टपती जी की दुहाई दे रहे हैं महामहिम राश्टपती जी की अभी अभी महामहिम राश्टपती द्रवपदी मुर्मु जी के संजुक बहुत बड़ी खबर आ रही है इसमें बहुत बड़ी ब्रेकिंग सोरी है कि अब 25 दल शामिल होंगे नहीं संसत के उधाटन के अंदर यानि विरोत का एक जो खेमा था वो हलका परता जा रहा है समहरों में एंडिये के 18 दल है और गैर एंडिये साथ दल शामिल होने जा रहे ह यानि देश की नहीं संसत में अधिक्तर पोलिटिकल पार्टिया आप कॉंग्रेस को छोड़ दीजे और आमादी पार्टी को छोड़ दीजे इनको छोड़कर एंटीबी को छोड़कर लगबग लगबग तमाम दल शामिल हो रहे है फॉर्बर प्राइम निस्टर एच्डी देवे गोड़ा, फॉर्मर प्राइम निस्टर एच्डी देवे गोड़ा भी शामिल होंगी, इस समय की बड़ी खबर है और मैं आपको बता दूँ, कल समाजवादी पार्टी में भी विरोग के स्वरा हैं इसको लेकर और सूत्र कह रहे हैं, कॉंग्रेस का एक तपका भी म प्रधान मंतरी नहीं करेगा, तो क्या पाकिस्तान का प्रधान मंतरी करेगा, राम गोपाल यादव का भी कल बयान आया, हाला कि आज उन्होंने क्लारिफिकेशन इश्यू करी उसके उपर, लेकिन ये बड़ी इस समय की खबर है, उत घाटन समारों में 25 दल शामिल हो रहे ह मैं सीधा रियक्षन लेता हूँ, मेरे साथ मलूक नागर भी है, मलूक नागर, क्या आपको लगता है आपके बास उन्वाइट आ गया होगा, क्या आपको लगता है ये सब कुछ गलत हो रहा है, अब BSP के आप BJP के साथ नहीं है, BJP के धर भी रो दी है देखिए पार्लेमेंट में जो पार्लेमेंट चलती है जहां तक मेरी बात है 688 participants हैं इसमें 600 के करीब BJP के और सरकार के खलाफ हैं कुछ ऐसे हैं जो सही बात है हम सही बात पर समर्थन करते हैं गलत बात का हम 100% विरोध करते हैं जहां तक बात है तो पारलेमेंट का भी विरोध कर रहे थे पारलेमेंट बननी नीचीए अरे 1913 में कलकत्ता में लेजिसलेटर सिस्टम शुरू हुआ 1920 में और 21 में जनवरी में 20 में दिसंबर में यहां आया यह बिल्डिंग 17 में बननी शुरू हुई 26 में पूरी हुई 27 में 1927 पहला सेशन हुआ 1947 तक इसका नाम भी सेंटरल लेजिसलेटिव असेंबली था फिर कॉंस्टिट्यूट असेंबली बावन तक बावन में जाकर के भारतिय संसद और इंडियन पारलेमेंट आया तो जब 1920 में ट्रांसफर हो रही थी 1913 में शुरू हुआ 20 करोड़ से कम लोग थे 1947 में 37 करोड़ थे 30 करोड़ यहां रहे गए 7 करोड़ पाकिस्तान में चले गए और जब आज 2023 में 140 करोड़ लोग हैं जहां ज़रूर थे ज़्यादे MP बनने की ज़्यादे चर्चा करने की ज़्यादे देश के लिए काम करने की यह तो उसका भी विरोध कर रहे थे यह तो जहां तक मुर्मु जी की बात है महा महीम राष्टपती जी की कुछ दिन पहले चुनाव हो रहा था इनके जो नेता सदन है हमारे साथी आधिर रंजन्राव राष्ट की पत्री तक कह दिया था क्या करा इन्हों पार्टी से निकाला वो ही दलित हैं वो ही आधिवासी हैं वो ही सारे देश के लोग हैं और जहां पिछले दिन वो पिछडे जिनमें जाट गुजर यादवपाल से निकर सब सुना लोहर कुमार सब आते हैं धनकट साहब चुनाव लड़ रहे थे उसका भ बात है आज देश की पार्लिमेंट की उद्गाटन की पूरे संसार में आज हमारा देश तरक्की के रास्ते पर कोरोना के बाद तेजी से लगातार उपर बढ़ रहा है तो पाकिस्तान की तरह हमारे देश की छवी भार खराब नहीं होनी चीए ये मैसेज नहीं जाना चीए कि अंग्रे जो की बनाई गई पार्लिमेंट की बाद अगर देश की सरकार ने अपने देश की जनता की गाड़ी कमाई के टेक्स की पैसे संसद बनाई तो उसमें भी पक्स और भी पक्स अलग अलग खड़े हैं सही बात का समर्थन करना चीए गलत बात पर विरूद करना च अब तो संगोल पे भी सवाल खड़ा हो गया है कि इस संगोल भी धार्मिक चित्र है नई संसत की सुरुवात में मनुख नागर अब तो संगोल पे भी सवाल खड़ा हो रहा है आपका एक रियक्शन उसकी ऊपर समाजवादी पार्टी के मेंबर पार्लेमेंट्टे एसी हसन ने सवाल खड़ा करना आएंगो है जहां तक संगोल की बात आएगे जहां तक उस छडी की बात आयेगी जहां तक उस सनातन धरम की बात आएगी तो हम दो चीजेगर के पक्सधर हैं और जहां तक बात है उस छड़ी की वो उस समय इंडिवीज्वल किसी भी व्यक्ति को नहीं मिली थी उस समय के देश के प्रधान मंत्री को मिली थी और आज देश की सरकार के दोरा देश के लोगों के दोरा अगर नई संसद बनाय जा रही है रही है और वहां उनको शिफ्ट कर रहे है तो मेरे हिसाब से सोचना चाहिए जो लोग इसको मुद्धा बना रहे हैं तो सोचना चाहिए एस्टी हसन को सोचना चाहिए अखिले जी को सोचना चाहिए फकरूल हसन जी को और अगर बीजे पी को कमजोर करना है और सत्ता में विपक्स को वापसी करनी है तो उन लोगों को जो एक तरफ दूस तरफ चले गे थे वापस लाने के लिए बोट लेने के के लिए विपक्स को मजबूत करने के लिए यह सरकार में लोटने की संभावनाओं को लिए सही बात को सही गलत को गलत को अब जवाब कर रहे हैं है लिए भी संगोल कम नहीं नहीं संगोल सब्सक्राइब कर न इस नहीं का विरोध मिर दॉन ठे ना है हम तो भारती की शन्मा के सामा माणत अवह गाले वो लेफर्म कर पर विरोध अच्छा नहीं होता यह का मामला है जी मैं तो दूसरी बात कह रहा हूं मानुष्तिवारी बैठें और दिल्ली में एल्जी के जो पावर है वो सरकार के उपपर है आप अर्विन के जिरिवाल जी को काम नहीं करना देना चाहते हैं वो शुनेवे मुखमंत्री हैं आप उनके खिलाफ जब सवीधान पीट से फैसला आता है तो आप उनके खिलाफ अध्यादेश लिए आप मेरा मेरा निवेदन आप पूरे और पढ़िये ना उस पूरे और के नीचे तो आपको प्रदान मंत्री जी करेंगे लेकिन जब विदान सभा की कहीं बात आती है तो आप चुनेवे मुखमंत्री से कहते आपको तो यह पढ़ेगा अपसे सुपीरियर है उत्तर पदेश में जब समाज बादी पाइटी की सरकार होती है तो राम नाएक उत्तर पदेश के राजपाल होते वह समाना अंतर सरकार कलाते हैं वह जंता वरशन के लाते हैं अच्छा यह लोग भवन का उत्गाटन हुआ लेकिन देश का प्रधान मंत्री मोधी नहीं कर सकता सदन का उत्गाटन कमाल का लॉजिक है, शक्तिसगर में विधान सवा का भूमी भूजन राहूल गांदी और सोनिया जी करेंगी, लेकिन देश का प्रधान मंत्री सदन का उधगाटन नहीं कर सकता, कमाल की लॉजिक हम लोग दे रहे हैं, नहीं नहीं, तो राष्ट पती जी को क्यों नहीं बुल गाटन करने देना चाहते, सवाल यह है कि यह परिसान है कि अमेरिका के राष्ट पती भी छे साथ कदम चल करके प्रधान मंत्री से मिलने आते हैं भारत के, इनकी परिसानी यह है कि ऑस्टेलिया के प्रधान मंत्री भारतियों के कारिक्रम में भी आके बैठ जाते हैं, इनक बिनमरता में तो ये परिशानी इनकी ये नहीं है इनकी परिशानी है कि भारत का कद इतना बड़ा कैसे कर दिया प्रधान मंतरी ने क्योंकि मैं तो सदन में बैठा जब संजुक्त सदन को राष्टपती जी संबोधित कर रही है उनका जब कुछ लोग विरोध कर सकते हैं और बड़ी बिनमरता से बोलना चाहता हूँ कि अपने हिसाब से सभी कोई अपने बहबहस कर ले लेकिन संसद नया संसद भारत के आत्मनिरभरता का प्रतीक संसद और दुनिया के सभी संसद से यूनीक संसद अगर वो भारत को मिल रहा है नरेंदर मोदी जी के समय में मिल रहा है उसके उद्गाटन में सभी लोग शामिल हो और नरेंद्र मोदी जी का चाहे जितना विरोध करें भारत के गौरों का सम्मान करें हमारी ये प्रार्थना है मुख्यमंत्री इन से पहले भी बहुत सारे थे भाई साब और इन से बहुत पहले इसी तरह से गाम की आप six को शाधी आप अधिस इन राजियों में लेकिन नहीं आपको लगता है कि अभी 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 एल जी बने हैं इसा नहीं है उन्हीं सो तिरांबे से यहीं ब्योस्ता चला रहे हैं वहाँ प्यार करवाईए पीसे आर जिस व्यक्ति को मैं बोलू उसी के आवाद है यह तरीका नहीं है सहीना आप विशे पर रहिए आप अलग विशे से बोल रहे हैं कोई मतलब नहीं है दो बार यह आपने बोल दिया उसका जवाब आपको मिल गया यह विशे ही नहीं है लेफटेन गवर्नर और राम आधनी पार्टी का ओर्डर की कॉपी पहले पढ़ लिज चीज का विरोध नहीं हो सकता और इसलिए विपक्ष की क्रेडिबिलिटी गिरती जा रही है जो मलूक नागर ने सवाल उठाया जो बाउंजन समाज पार्टी के मेंबोरा पार्लेमेंट है अब शांती से अमीज जी सुन लिजेगा पहले तो 19 पार्टी विरोध कर रहे हैं और 19 पार्टी में किसी तरह का जो है कोई अंतर सबी लोग का एक ही मत है कि हम इस इस उद्गाटन में शामिल नहीं होंगे दूसरी बात है कि मैं आप एक परिपक रूप से में एक मैचूर तरीके से सोचिए राज्य सबा का अध्यक्ष है उप राश्टरपती अब उप राश्टरपती को इसलिए नहीं बुलाया गया क्योंकि फिर वो ओर्डर ऑफ प्रिसिडंस में प्रदान मंतरी से उप पर है अब आप जितने भी इसको जो गुमा फिराने का कोशिश कीजेगा सचा ही ये है कि उप राश्टरपती राज्य सबा का हेड़ है और आप एक मैचूर जर्नलिस्ट है जब आप टीवी में आकर बोलते हैं हमीज जी की कॉंग्रिस में कोन बोल रहा है इस तरह का मैं अन्रोथ करूँगा इस तरह का अफ़ा नहीं फैलाई है क्योंकि आप तो हमेशत मुझे तो विश्वास है कि आप तत्या पर जाएंगे हमने तो इस तरह का किसी का स्टेट्मेंट नहीं देखा मैं ये भी बोल सकता कि बाचपा में बहुत सारे लोग है जो इपनी देना उचित नहीं है तीसरी बात है कि मनोजी ने का हमारे मित्र मनोजी ने का कि परधान मंतरी नहीं करेगा तो पाकिस्तान का बरधान मंतरी करेगा मैं अपने अनुसार नहीं बोल रहा है मैं तत्थो के बोल रहा हूँ अगर अचारे प्रमोट किस्टम को आपने पार्टी से बार कर दिये तो मेरी जानकारी नहीं है पार्टी के बार है वर्तमान में अब उसका ट्विटर अंडर देख लिजे और कॉंट्रवर्सिल टिप नहीं देना उनके वह एक स्वतनते व्यक्ति हैं वह कुछ भी कर सकते हैं वह कॉंग्रिस पार्टी के साधिस्टे से नहीं है जो मुझे जो जानकारी अभी है अगर हम गलत है तो हमको जो प्रिप्या करेक कर लीज़े वो तो प्रेयंगा कार्टी के अडवाइजर है नहीं भाइसाब आप सब चीज़ घलत इसलिए में बोड़ा आप इतने परिपक पत्रकार होने के बावजूत भी आप इस तरह का बाते मत किजिए अरे आप इस कांग्रेस पार्टी की जानकारी है अचारे पर बोड़ा आप इस शो में आने के लिए एक कंडिशन एक ब्रेकिंग न्यूस नहीं है और मैं इसलिए मैं इसलिए देखिए मैं बहुत दुकी हो जाता है इस तरह का बैस से मैं तीवी में इसलिए आया तो आपके चैनल में इतने साल बाद हैं इसलिए इसी बात पर कि थोड़ा से शांती से हम लोग बात करें तो प्रीज सुन लीजे पहली बात ये कि प्रमोध अचारे जी जो है कोई दूर दूर तक प्रियांका जी से कोई मतलब नहीं है उसको वेरिफाय कर लीजिए और कल हमको फिर से शो में बुलाई है अगर हम सही बोल रहे हैं तो आप सारवजनी ग्रूप से बोल दीजे कि आप सही थे हमें कोई आप